एहिंकार को हट होता है इसलिए तो विश्व में इतनी सारी टेक्निक्स बनी है कम्यूनिकेशन जब आप लोगों के साथ करते हो विहवार करते हो तो किसी को कुछ कहने जा रहा है मेरे लिए ये काम करो अगर उसने ना कह दिया तो उससे हा करवाना बड़ा मुश्कल होता है पहले ही ना कह दिया तो अब वहा नहीं कहेगा अब उसको पता भी चल गया कि ये उसके लिए जरूरी है तो भी वह ना ही कहेगा तो ये कौन बोल रहा है ये अहिंकार है जिस वज़े से इनसान अपना मंगल भी अस्वीकार कर देता है अहिंकार ये कर सकता है बड़ा फ्रजाइल है जल्दी हर्ट हो जाता है जल्दी चोट पहुंचती है सामने वाले ने इस तरह नहीं देखा इस तरह नाक उपर किया गरदन इस तरह गुमाई आँख इस तरह टेड़ी की इस तरह सामने वाले कान में कुछ कहा हर छोटी बात पर हट होता है ये मुझे नहीं मिला उसे मिला पीछे के कारण जानने का प्रयत्न नहीं करता कभी कहता ही नहीं अपने आप वो कहीं यह मेरा अनुमान तो नहीं पूरी बात समझतो लूँ पूरुनता करतो लूँ उसके बार डिसाइड करो कि सामने वाले ने मुझे नीचा दिखाने के लिए यह किया या उसके पीछे intention या भाव कुछ और था अगर लोग भाव देख पाते तो विश्यो में जितने जगड़े हो रहे हैं बिल्कुल नहीं होते कह रहा है शब्द जो negative लग रहे भाव दिखता तो आप तुरन समझ जाते नहीं उसका intention positive है वो मुझे hard करना नहीं चाहता वो मेरा mangal चाहता है ये अगर दिखाई दे तो खाँ जगड़े होने वाले नहीं होगे मरी दिखाई नहीं देता तो सामने वाले ने कुछ कहा नहीं कि अनुमान लगा नहीं कि तुरन्त पिछली बार उसने ऐसा किया था अब भी उसका वही intention रहेगा ये ऐसा ही करता है ऐसा ही चाहता है ये मेरा शुपचिंतक नहीं है कितना कुछ सोच लेता है और बाद में पता भी चलता है और अनुमान लगाने की habit नहीं तुटती बाद में पता चलता है और वो भूल जाता जल्दी अपनी मुर्खता जल्दी भूल जाता है अहिंकार ये करता है सभी को शुब एच्छा हापी थौट्स योट्यूब दोरा कई दर्शक कई महनों से निरंतरता से सुन रहे है आज भी नए दर्शक जुड़े है उन सभी का हम टेजग्यान फॉंडेशन में करते है अज लाखों लोगों के जीवन में आया है अलग-अलग विशों पर सरशी जी मार्गदर्शन देते है आज इस शन हमारे लिए मार्गदर्शन का एक बहुत सुन्दर विशय है आज का विशय है एहिंकार मुक्त अनन्य जीवन कैसे जीए मेरा मीरा और एक लव्य का भाव I am nothing so I am fearless आईए गरहनशील होते हैं और आज के विशय में प्रवेश करते हैं एक छोटा समय जो हम दे रहे हैं 100% दे ताकि हम विशय को अपने अंदर गरहन कर पाएंगे आईए गरहनशील होकर सुनते हैं आज का विशय तब तक के लिए धन्यवाद happy thoughts शब्द आप पढ़ते हो किसी कागस पर, अलग-अलग शब्द है, लाल स्याई से, काली स्याई से, हरी स्याई से, नीली स्याई से, पिली स्याई से, अलग-अलग शब्द लिखे हैं, क्या लिखा है, कोई भी एक उधारन लिखा है, अगर इस तरह लिखा हो, कि एक कागस कवी कागस था उसने कागस एक कागस दिन कागस डिसाइड कागस किया उसने कागस कवी था कागस लिखना कागस डिसाइड कागस किया उसने कागस कागस उठाया उसने कागस कागस उठाया तो यह जब लिखा जा रहा है, शब्द अलग-अलग, तो हर शब्द के बीज में क्या है? कागजी है. यह सारे शब्द टिके हुए कैसे है? अपनी जगे पर टिके हुए कैसे है? क्या कभी सोचा? निउस पीपर तो रोज पढ़ते हो. और यह शब्द किस पर टिके हुए है? अगर कागज न होता, तो शब्द कैसे टिकते है? तो यह जो शब्द कहा, शरीर के पृतिक, यह शरीर अलग-अलग. कोई लाल है, कोई काले है, जगड़े होते हैं शब्दों के बीश में, क्योंकि अलग-अलग दिखते हैं न? शब्द अलग दिखते हैं, उनका आकार अलग दिखता है. उनका रंग अलग दिखता है. उनका अर्थ अलग दिखता है. तो इतने लोगों से मिलते हो, सभी का अर्था आपको अलग दिखता है, लक्ष अलग दिखता है यह डॉक्टर बनना चाहता, यह इंजिनेर बनना चाहता कभी आपको लगता ही नहीं कि उनके साथ एक ही चीज है अर्था भी वही है, आकार वही है, रंग वही है उसी कागज पर है, कागज नहोता ये शब्द नहोते है, और फिर उन शब्दों के पीछे, सिर्फ बीच में कागज ऐसा मत समझना, उन शब्दों के पीछे भी कागज है, और फिर क्या क्या है, दो शब्दों के बीच में हमने कागज शब्द भी लिखा, याद दिलाने के ल Mohn, Shabdrah Mohn, Shabdrah Mohn, Shabdrah मor फिर भी आपने कहाने में क्या लिखा ? हर Shabdrah के वीच हो, Bibi Kacias Kaad लिखा ताके कभी है, जब Bibi Kaagad उठाता है कविता लिखने के लिए तो उसको याद आना चाहिए कि ये कागस वह कागस है जो हर शब्द के बीच में है हर शब्द के पीछे है और वो common है एक ही है वो बदला नहीं उसकी वजह से शब्द दिखाई दे रहे उसका होना आवशक है तो ये रहसे खुल जा अधियात मजा नहीं क्या ये सब दिखाई दे आपको ये तो सब उधारन थे अबर ये ठीक यही आपको अपने अंदर दिखाई दे कि ये शरीर कैसे शब्द का काम कर रहा है मगर उसके साथ उसके पीछे जो चीज है और मैं दूसरे शब्दों को कैसे देख रहा हूँ लेफ्ट में राइट में सामने दूसरे शब्दों को कैसे देख रहा हूँ ये काला है इससे दूर रहो ये गोरा है ये अच्छा है ये बुरा है मर देखोगे कि एक ही कॉंटेक्स्ट है एक की संदर्व है सभी एक ही कहानी लिख रहे एक ही कवी की कहानी एक की ही अभ्यक्ती सारे शब्द एक की ही अभ्यक्ती कहानी तो एक ही है ना दूसरी कहानी नहीं लिखी गई उसका अगस पर एक ही कहानी लिखी गई है वही continue है मर कहानी वही continue है जो पहले से चलते आ रही है सारे शब्द आए इसी कहानी को continue करने के लिए तो अनन्द आता है ना कहानी लंबी हो गई है असा लगता है आपको मर लेखक के एंगल से देखो तो कहेंगा अभी तो शुरुवाद की है लेखक केएगा अभी इतनी मिजडर बात हो नी है अभी तो ट्विस््ट आना है यू-टर आना है अभी तो क्या-क्या होना है में आपको लेखक के ओढ़ा रहे इतना दोहजार साल पहले जीजल आयेथे 235 पहले बुद्द आये थे हो गया ना बहुत मर लिखक के एंगल से देखो वो कहा गया तो अभी कहानी शुरू हुई अभी अलग-अलग डंग से अभिवक्ती हो रही मीरा के शरीर से अलग अभिवक्ती हो रही कबीर के शरीर से अलग अभिवक्ती हो रही चतने महाप्रबू रामकृष्ण प्रमांस अभी तो और कितनी अभी वेक्तिया है बाकी है अभी तो शुरुवात हुई है अभी तो शिखर आगे है तो लिखक की अंगल से देखना अध्यात्म है कहां से देखना अध्यात्म है हमें तो दिखते हो नहीं दिखता ऐसा अगर ये दिखने लग जाए तो किसी को अलग कारे करते हुए आप ये सुचोगे क्या कि ये मेरा कारे नहीं कर रहा आप ये कहोगे नहीं कहोगे वही कारे कर रहा है वही कारे जो आप कर रहे हो दिखाई चाहे अलग दे दिखाई अलग देगा तो क्या आप सत्य को भूल जाओगे, सत्य को ठुकरा दोगे कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा कहेगा हर एक चाहता है मुझे सच्चा ही बताई जाए लोग आपस में जगड़ते हैं, मेरे को क्यों नहीं बताया हरेको सच्चाई में इंट्रेस्ट है जल्दी बता चले थोड़ लेट भी बताया तो गुसा आता है मुझे पले बताता तो ये नहीं होता, वो नहीं होता में इतना परिशान नहीं होता जल्दी बताना चाहिए था तु ऐसे ही सत्य जानने की अर्जन्सी आये जल्दी बता चले हम बिना सत्य नहीं जी सकते आईसा जीवन नहीं जीना चाहते जहां बोट लेट इंवरमेशन मिले तो सभी एकी ही कारिय कर रहे है ये पक्का हो जाए अहिंकार मगर नहीं चाहता कि सभ एक हो जाए क्योंकि वो चाहता मैं अलग दिखूँ मैं अलग दिखूँ ऐसा लेबल मुझे मिले मिस यूनिवर्स ऐसा ताज दिखे अलग दिखूँ दूसरों से अहिंकार ये चाहता अहिंकार चाहता मैं सबसे अलग दिखकर हाइलाइट हो जाओं अहिंकार अपने आपको अलग करना चाहता है गुरू भी क्या करते हैं? अहिंकार को अलग करते हैं काम दोनों वही करते हैं मगर फर्क है फर्क क्या है? अहिंकार अपने आपको अलग करके अपने आपको हाइलाइट करना चाहता है गुरू अहिंकार को अलक करके dimlite करना चाता है अहिंकार को हलक नहीं है, इसकी dimlite करनी है अहिंकार को hurt होता है, इसलिए तो विश्व में इतनी सारी techniques बनी है communication जब आप लोगों के साथ करते हो, विहवार करते हो तो किसी को कुछ कहने जा रहे हो, मेरे लिए ये काम करो अगर उसने ना कह दिया, तो उससे हां करवाना बड़ा मुश्किल होता है पहले ही ना कह दिया तो, अभी वहां नहीं कहेगा अभी उसको पता भी चल गया कि ये उसके लिए जरूरी है तो भी वह ना ही कहेगा तो ये कौन बोल रहा है? ये एंकार है जिस वज़े से इनसान अपना मंगल भी अस्विकार कर देता है सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए अपना महत्व जताने के लिए सत्य को भी ठुकरा देता है इससे बड़ी मुर्खता क्या होगी? अहिंकार ये कर सकता है बड़ा फ्रजाइल है जल्दी हर्ट हो जाता है जल्दी चोट पहुंचती है सामने वाले ने इस तरह नहीं देखा इस तरह नाक उपर किया गर्दन इस तरह गुमाई आँख इस तरह टेड़ी की इस तरह सामने वाले के कान में कुछ कहा हर छोटी बात पर हट होता है ये मुझे नहीं मिला उसे मिला पीछे के कारण जानने का प्रियत्न नहीं करता कभी कहता ही नहीं अपने आप को कहीं ये मेरा अनुमान तो नहीं पूरी बात समझतो लो पूरुनता करतो लो उसके बात डिसाइड करो कि सामने वाले ने मुझे नीचा दिखाने के लिए ये किया या उसके पीछे इंटेंशन या भाव कुछ और था अगर लोग भाव देख पाते तो विश्यों में जितने जगडे हो रहे हैं बिल्कुल नहीं होते यदि भाव दिखाई देते यानि सबी लोगों के चारो तरफ जो आभा मंडल है उसमें लोगों को भाव दिखाई देते कि ये रंग दिख रहा है इसके चारो तरफ यानि इसका भाव पॉजिटिव है कह रहा है शब्द जो negative लग रहे है भाव दिखता तो आप तुरंट समझ जाते नहीं उसका intention positive है वो मुझे हर्ड करना नहीं चाहता वो मेरा मंगल चाहता है ये अगर दिखाई दे तो खाँ जगड़े होने वाले नहीं होगे मरी दिखाई नहीं देता तो सामने वाले ने कुछ कहा नहीं कि अनुमान लगा नहीं कि तुरंट पिछली बार उसने ऐसा किया था अभी भी उसका वही intention रहेगा ये ऐसा ही करता है ऐसा ही चाहता है ये मेरा शुप चिंतक नहीं है कितना कुछ सोच लेता है और बात में पता जलता है और अनुमान लगाने कि हनीज रह्ता है वो भूल जाता जल्दी, अपनी उसने लगाने की हैबिट नहीं टूड़ती सğı पाद पता चलता भी अपने मुर्खता जल्दे भूल जाता है रहे वहा याद रखता है पिछली बार यही मुर्खता हुई थी यही गलती हु अब अपनी हानी नहीं करनी है सचमुझ तेज स्वार्थी कौन? स्वा का अर्थ स्वार्थी जो स्वा का अर्थ जानता है वो तेज स्वार्थी है जो तेज स्वार्थी होगा कभी भी ऐसी मुर्खता नहीं करेगा जिससे उसके अंदर जो सल्फ है तो साक्षी है, वह असंतुष्ट हो जाए, क्योंकि उसकी संतुष्टी के लिए सारा कार्य चल रहा है, वह संतुष्ट हुआ तो आपके अंदर पूर्णता की फीलिंग आती है, संपूर्ण लक्ष प्राप्त हुआ, ऐसी फीलिंग आती है, वरना कभी लगेगा नहीं कि हमने कुल मूल उद्देश पाया पर्थिवी पर आये सब कुछ किया सिर्फ अपना उद्देश प्राप्त नहीं किया बैकि सब कुछ किया और चले गए तो जब पता चलेगा तो अपनी मुर्खता पर रोना आएगा क्या होगा काश किसी ने उस दो याद दिलाया होता काश किसी ने संकेत किया होता किसी ने एक बार तो बताया होता आज बाज में ऐसे लोग क्यों थे जो नहीं जानते थे किसी ने तो इशारा दिया होता कुल मूल उद्देश का तो अगर भाव दिखाई देते युद्ध नहीं होती मगर भाव दिखाई नहीं देते क्योंकि खंडित जीवन है भाव विचार वानी क्रिया अलग-अलग दिशा में जा रहे इसलिए हमारे जीवन में खंडन है और खंडित जीवन जीने वाला कैसे जी रहा होगा कितनी परेशानियों में होगा क्या आप अंदासा लगा सकते जिसके भाव विचार वानी क्रिया अलग-अलग है वो कैसा जीवन जी रहे होंगे और जैसी बताया कि लोगों को हट होता है इसके लिए ही कितनी सारी टेक्निक्स बनी है लोगों का अहिंकार को ठेस न पहुचे कितने सारे बुक्स लिखे गए how to win friends and influence people तो वो पढ़कर देखोगे तो यह होगा कि सामने वाले कि अहिंकार को कैसे पुष्टी मिले तो वो आपके कार्य करे तो how to be friend how to win friends वाली बात नहीं थी आप कैसे मित्र बनो क्या सच्चा ही जानो कि सब जुड़े हुए है सच्चा ही जानकर अगर यही कार्य होता है तो फिर हमारे रिष्टे कैसे होंगे फिर आपको influence करने की आवशक्ता नहीं पड़ेगी इसको influence करो इसको आकरशित करो फिर आप जो हो वो बनकर लोगों के सामने जाओगे तो automatic होने वाला है सभी आकरशित इसलिए होने वाले है क्योंकि वह भाव communicate होता है आपका जीवन ही लोगों को बताता है यह नहीं पता तो तब तक क्या किया जाए तब तक अहिंकार के लिए कुई techniques जैसे जैसे higher की तरफ जाओगे तो आप higher का उपयोग lower के लिए नहीं करोगे lower का उपयोग higher के लिए करोगे उन techniques का भी इस्तमाल लोगों को सत्यक पर लाने के लिए करोगे तो साम्प को भी सीड़ी बनाना सीखोगे यही training दी जा रही है आपको साफ साफ दिखा ही दे फिर आपके अंदर जो डर है वो समाप्त हो जाएंगे अखंड जीवन में डर मानता है पैटन्स खत्म हो जाएंगे गोशना क्या निकलेगी कि अभी हमें कोई हरा नहीं सकता अहिंकार भी यही गोशना करता है अहिंकार भी यही गोशना करता है मुझे कोई हरा नहीं सकता और एक बोडी में जहां समर्पन हुआ वो भी कहता है मुझे कोई हरा नहीं सकता वो क्यूं कहता है मुझे कोई हरा नहीं सकता अहिंकार कहता है मुझे कोई हरा नहीं सकता because I have this, that, money, power, chair. वो क्या कहेगा? I have, I have this and that. और जहान समर्पन हुआ मन का, वहान क्या होगा? कि मुझे कोई हरा नहीं सकता, because I am nothing. जब कोई परसन पहले ही हरने को तयार है, पहले ही हरने को तयार है, उसको आपने हराया, तो हकीकत में वह जीत गया. क्योंको वह वही चाहता था. वो अपना अहिंकार हरना चाहता था. और अहिंकार हर गया, तो वह जीत गया. इस कार था जीत गया, ना? जो चाहता था वही हुआ. तो जो भी होगा तो कहेगा यही तो मेरी विल थी, यही तो मेरी चाहता था तो जीत गया, विश्व में जो भी हो रहा है, यही तो मेरी चाहता था, असलिए जीत गया, अब को नहीं हरा सकता, जब अवस्ता आगी, मेरा हैंकार कहेगा कि मुझे कोई नहीं हरा सकता कि मेरी पह मतरहिए उनल समय जम सपकता उनल जम सबस्क्राणे को पाते डूतवीय के में सबस्क्राइब। फूते रहते रहते पाओ यह पाते ओन दक्यार हो गोर्त ने सबस्क्राइब। र्ड्वाटी को बत př 옙कें लेदयें यह वह तुर। पता नहीं कल को छोड़कर जाए, यह छोड़कर चला जाए, पता नहीं कल क्या हो जाए, इलेक्षिन में हार जाए, जमानत जबत हो जाए, डरे हुए, जो भी something है, वो डरा हुआ है, जो nothing है, वो निडर है, अगर आप कहते हो, मैं भाई हूँ, बहन हूँ, पती हूँ, बीवी हूँ, बॉस हूँ, नकर हूँ, तो आप कुछ बन गए, कुछ बन गए है तो डर है, जब भी आप कुछ है, तो समझना डर होगा ही, जिस दिन आप महसूस करने लग जाओगे, कि I am nothing, बोलने के लिए ठीक लोगों के लिए तो आपको बोलना है, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, बर अंदर से आप जान रहे है कि I am nothing, इसलिए आपको डर नहीं है, एक फकीर था, जो बीख मांगता था, जो मिलता था, खाना, खुद खाता था, अपनी माँ को खलाता था, इसकी माँ बुड़ी थी, ज लेकर आए, मा को दिया आकर मा बड़ी खुश हो गई, उसने जोपड़े में समाल के रखा, और उस दिन से उस फकीर को बाहर सुलाती थी जोपड़े के, कि बाहर सो कोई चोर भी न आ जाए, कोई चोर न आ जाए, तो बाहर सोया कर, दो-चार दिन वो सोया, बड़ी रात की नेंद खराब हो गई। फिर भूल आभी क्या करना चाहिए। आप ये एक रुपया चोरी जल्द से जल्द हो जाए। इसलिए वो निकल पड़ा और हर एक से पूछ रहा था किसी चोर का पता दो। किसी चोर का आड्रेस दो और लोग बुछ लही तो कि चोर का पता ऴॉश बार के जिए किसी ने पूचा लएिज पागा लएंर थे जब एफ्टे टो कहता ह। ंप जयता है वे चाहता हूँ वो ने आराम से सौंध कि जब कुछ है तो耦र है जब कुछ नेही है तो डर नहीं है कहानी से ये कोई अर्थ न निकाले कि हमारे अभी पास जो भी है हम सब किसी को दे देंगे कहानी से एक समझ दी जाती है कि चीजें आपके पास है मगर मेरा का जो भाव है मेरा क्योंकि जब मेरा है तो डर आ गया मेरा है तो डर आ गया, मेरा है तो डर चला गया, मेरा है तो डर चला गया, मेरा है तो डर कहा है, मेरा है तो डर कहा है, मेरा है यानि भगता है, वहां कहां डर है, वहां कहां डर है, वो तो राज मेहल में थी, वहां कहां डर था, कितने चीज़े थी, कोई डर नी था, गर से न आफ राटत ना निकाले कि हमें सब उठा की किसी को दे देना है। इसका अर्थ है यिदग तक आप इस्तिमाल कर रहे हो, आपकी चीज है, मेरा का भाव उसके साथ नहीं है। कोई और इस्तिमाल कर रहा है, वो उसका है, मेरा जहा है तकलिव नहीं होगी, थोड़ा पाउडर भी ले लिया, मेकप का सामान भी ले लिया, तो कितनी तकलीफ हो जाती है. मेरी चीज है, इसने हाथ क्यों लगाया, तो कितनी तकलीफ हो जाती है. मेरा मोबाइल कैसे हाथ लगा सकता है, तो कितनी तकलीफ हो जाती है. जब खंडित जीवन जीते हैं तो तकलिफ होती है. मेरा मोबाइल देख लेगा, मेरा इसमेस पड़ जा लेगा, तकलिफ हो जाती है. क्यों कि एक चेहरा दिखाने के लिए होता है एक लिए अंदर का होता है. डबल जीवन होता है दबल परसटलिटी. कि कोई पड़ लेगा मेरे बारे में, हकीकत जान जाएगा अमें कैसा, तो लोग डरे हुए जी रहे, क्योंकि खंडित है, बहुत परस्नलिटीज है, जो अंदर वार से एक हो जाएगा, तो बले, कोई भी पड़े, खुली किताब है, हम जो अंदर से है, हम बाहर से है, जैसा है, तो आज ahamne, अद्यात्म का असली अर्थ क्या है, एक इंसान को कोई, अपने बिसनिस के लिए, इंप्लाई चाहिए था, काम करने वाला चाहिए था, कोई मेनेजर चाहिए था उसको इंटर्विव लेनी थी कौन परसन सही है तो उसे इंटर्विव कैसे ली दो कंडिडेट्स आये थे दोनों को बिठाया और सवाल पूछे कि फला फला शहर में हमें हमारी कंपने का प्रोडक्ट डालना है तो हम क्या करें तुम उस शहर में गये हो क्या एक से पूछा है हाँ शहर में गया हूँ वो शहर बहुत बेकार है बहुत जिब कतरे वहां पर मैं तीन बार गया हूँ तीनों बार मेरा पॉकेट मार लिया किसी ने तीनों बार किसी ने पॉकेट मार लिया अच्छा अच्छा ऐसा है और क्या है फिर वहां रहने की विवस्ता कहां रहते हो आप जाते हो तो किसी होटल वगर में रहते हैं खाना भी वहां का अच्छा नहीं है आप वहां प्रॉडट्ट लॉंच करो ही मत क्या कहता है प्रॉडट्ट लॉंच मत करो वहां खाना इतना बेकार है, तीनों बार में बीमारी हुआ हूँ, यहां आया वापस, तो मेरा पेट खरा हुआ ही है, आच्छा, दूसरे से बुच्छा आपका क्या कहना, तुम कभी गए हो शेर, हां में भी गए हूँ, और यह जो कह रहा है, मेरा पर्स किसी ने चुरा लिया, दूसरी बार मुझे बहुत सजग रहना पड़ा, तब मेरा पर्स बच पाया, दूसरी बार में बहुत सजग रहा, तब मेरा पर्स बच गया, और खाना में ऐसा ही है, होटल्स का, गंदगी है, सफाई नहीं है, मुझे भी तकलीफ हो गई, म अगली बार सरे मैं अपना टिफिन लेकर जाता हूं। दूसरी बार गया, टिफिन लेकर गया। तो उस इंसान ने मालिक ने उसको चुन लिया। क्यों चुन लिया? क्योंकि ये गल्तियों से सीखता है। ये गल्तियों से सीखता है। इसकी जेव तीन बार कट गई है, हद मुर्खता है। पता है, इस शेहर में ये होता है, फिर भी ध्यान किदर है। माया में ऐसा होता है, पता है, फिर भी ध्यान किदर है। गलतियां करो ठीक है, मगर वही वही गलतियां हो रही, इस कारते क्या है, किसको चुनोगे आप दोनों में से, जो अपनी गलतियों से सीख रहा है, यह अभी टिफिल लेके जाता है, फिट खराब होता है तो जानता है, गलतिया सीख गया, और एक परसन बार बार बिमार हो रहा है, मर वही गलति दोहरा रहा है, तो यह गलतियां होगी, गलतियों से गब्राओ मत, मर अपने आप से पूछो, कि यहां अब क्या होना चाहिए, यह गलतिया हो रही है, तो क्या होना चाहिए, अध्यात मुझाने एक होना एक तरब मैं ये बोलता हूँ, एक तरब ये बोलता हूँ एक जेक्टली मुझे कहा रहना है या तो यहां या तो यहां दो दो गुरू मत बनाओ गुरू एक ही हो क्यों कहा गया उसका असली अर्थ समझ में आएगा एक की मानों क्यों कहा गया? कि मन फिर पायदा लेता है थोड़ा इसका थोड़ा उसका और करता अपनी मन मानी तो ऐसा न हो जाए तो गलतियां सुनो देखो और उसे बाहर आओ नहीं गलति हो तागे और आगे बढ़ेंगे कृष्ण ने कहा गीता में जो मेरी अनन्य भक्ति करता है मन को उस्तिर करके मेरी भक्ति करता है वो मुझे ही सुनता है मुझे ही देखता है मुझे में प्रवेश पाता है जब उन्होंने ये कहा तो अध्यात्मा का यही डेफिनिशन कहा जो अनन्य भक्ति यानि अन्य नहीं है जहां एक ही दिशा में मन को उस्तर करके एकागरत करते यानि एक एकागरत एक करके खंडित नहीं, मन का एक हिस्सा इदर लगा हुआ है, मन का एक हिस्सा उदर लगा हुआ, एक तरफ क्रिया समर्पित कर रहा है, एक तरफ बोलता है, मैंने किया किया है, तो कैसे हो रहा है, खंडित है, खंडित जीवन से रिजल्ट नहीं आएगी, अखंड होकर रिजल्ट और खुद अलग है, और अगे कहा वो मुझ में प्रवेश करता है, यानि एक हो जाता है एकम, तेजम्, अद्यहत्मा का जो असली अर्थ बताया एक हो जाना एष्वर से, एक हो जाना तो जल्द से जल्द एक लव्य बने, एक नाथ बने, यानि एक ही दिशा, अंतराल का महत्व बताया, कागज में दो शब्दों के बीच में अंतराल, और फिर भी कागज लिखना पड़ा, ताकि याद आए, कागज कागज नहीं है, कागज शब्द, कागज नहीं है, मौन शब्द, मौन नहीं है, ओम शब्द, ओम नहीं है, जब यह पता चलेगा, तो लोग जो धर्म के नाम पर जगड़े कर रहे हैं, जगड़े बंद हो जाएंगे, यह सब रिमाइंडर्स है, एक ही अनुभव पर जाने के लिए है, पेपर पर जाने के लिए है, सुएं पर जाने के लिए है, तेजिस्थान पर जाने के लिए है, मजभ धर्म, शब्द बन गए, क्योंकि इतने हजारों साल हो गए, अलग-अलग शब्दावलिया रही, आज अलग शब्दावले सुनकर लोग सोचते ये अलग धर्म के ये उर्दू इस्तिमाल करते ही अलग है ये संस्कृत इस्तिमाल करते ही अलग है ये जैन है ये बौद है मगर हकिकत में शब्दों की लिमिटेशन है उसको समझो शब्द वर्दान है अभिशाप नहीं है मर अ नहीं शब्दों के साथ आज आपको कुछ बताया गया सेवा का मौका दिया इसके लिए आप सब का बहुत-बहुत दन्यवाद हावे थार्ट्स बार्गतरिशन का लाव हमने लिया सुनते सुनते हैं हम एक कहीं अनुभव कर रहे थे अध्यात्म की गहरी बाते आज हमने सुनी है आये कुछ सुचनाएं हैं वो सुनते हैं और प्रार्थना में जूड़ते हैं टेज गयान फॉंडिशन का मुख्य रिट्रीट होता है महा आ रिट्रीट किया रहता तो अब चलो अब को भी मेसेज मिल रहा है यूट्यूब के दर्शक जो भी सुन रहे है इशन यदि उन्होंने इस रिट्रीट को नहीं किया है आज ही रजिस्टर करें यदि हम चाहते हैं कि हमारा जीवन सीधा सरल शक्तिशाली बने कि हमारे जीवन का हर स्थर शारेरिक स्थर मांसिक स्थर सामाजिक हो आर्थिक हो और अध्यात्मिक इन सबी स्थरों में यदि हम उन्नती चाहते हैं तो हमें करना चाहिए महा आस्मानी परम ज्यान शिविर मैं कौन हूं मैं पृत्वी पर क्यूं आया हूं मोक्ष क्या है मैं जो जीवन जी ग्यान शिविर में, self development to self realization towards self stabilization, वैसे ये निवासी शिविर है, मनन आश्रम पर लोग पांच दिन आते हैं रहते हैं और इस रिट्रीट का आनन लेते हैं, मगर जूंकि अब lockdown का समय चल रहा है, तो इसका online हमने आयोजन किया है, पांच दिलसिय रिट्रीट होता है, जिसका पह उसका लाब हम ले सकते हैं, हम अपने friends लेटे उसको इसके साथ जोड सकते हैं, फिर अगली जो सूचना है, तेज ग्यान foundation का आप है, voice of happy thoughts आप, इस आप को हम register करें, इसमें हम पाएंगे कई सारे ध्यान, भजन, प्रवचन, स्वासमवाद, और लगबग 6 गंटे से उपर exercises हैं, जिसका लाब हम इस एप दौरा ले सकते हैं, तो कई सारी चीजे इसमें खटा की गई हैं, ताकि संसार में रहते हुए भी हम सकते के साथ कैसे रह सकते हैं, ऐसी चीजे हमें reminder देती हैं, तो voice of happy thoughts आप का हम अवश्य लाब लें, नीचे दिये गए numbers पर हम अवश्य सब् परिचना है, तो आए इस रिट्रीट का लाब लेंगे, तो आए अपरार्थना में जूडते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, happy thoughts. सरश्री द्वारा दिया गया यह संदेश तेज ग्यान का केवल परिचय मात्र है, तेज ग्यान नहीं, तेज ग्यान सरश्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं, इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं, यह शिविर आप online भी कर स अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।